डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका Makeiteasy के इस प्लेटफॉर्म पे। बच्चों, एक बहुत ही गुड न्यूज़ आ रही है, आप गोल्डन अपॉर्चुनिटी कह सकते हैं। ये उड़ीसा पब्लिक सर्विस कमीशन की तरफ से बेटा नोटिफिकेशन आया है for the post of lecturer, lecturer की पोस्ट के लिए आया है। बहुत ही गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। इस सेशन में हम सारा डिस्कस करेंगे क्या है नंबर ऑफ वैकेंसीज कितनी है, आपके रिलेटेड क्या है वैकेंसीज, Mechanical के रिलेटेड क्या है, ठीक है। इसके अलावा हम देखेंगे क्या Eligibility क्राइटेरिया है, एज क्राइटेरिया क्या है, साथ ही हम देखेंगे कि क्या इसका पैटर्न होने वाला है एग्जाम का और क्या एग्जाम में आपका सिलेबस होने वाला है, ठीक है। तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं। ये उड़ीसा पब्लिक सर्विस कमीशन की तरफ से है बच्चों, for the post of lecturer in thirteen different discipline में है, under Orissa technical education and training service cadre group B की पोस्ट है, ठीक है, under the department of skill development and technical education, ठीक है। चलिए देखिए, इंपॉर्टेंट जो बातें हैं वो ये है बच्चों कि जो आपके पास डेट्स हैं वो आपकी है छब्बीस चार दो हज़ार तेईस से आपका जो है लिंक शुरू हो जाएगा, ऑनलाइन एप्लीकेशन का लिंक खुल जाएगा छब्बीस अप्रैल से, और ये छब्बीस मई तक आपका लिंक खुला रहेगा, ठीक है। चलिए नंबर ऑफ वैकेंसीज की बात करें अगर तो दो सौ चौबीस नंबर ऑफ वैकेंसीज टोटल है, जिसमें से तिहत्तर वुमेन्स की है बच्चों, ठीक है, लेक्चरर की पोस्ट है, क्लियर। और इंपॉर्टेंट जो बात है वो ये है कि ये लेवल टेन की पोस्ट है बच्चों। लेवल टेन की पोस्ट बहुत ही शानदार पोस्ट आप कह सकते हैं कि टेक्निकल में जो भी हम हमारे पास पोस्ट मिलती है उसमें टॉप लेवल की ये पोस्ट है, लेवल टेन की पोस्ट, ठीक है, लेक्चरर की पोस्ट है। इसमें आपके इंजीनियरिंग कॉलेजेस जो बीए बीटेक कराते हैं वो भी आते हैं, और साथ ही में आपके polytechnic के जो कॉलेजेस हैं वो भी आपके इसमें आते हैं, ठीक है। इसके अलावा लेवल टेन में आपके पास क्या है, डीए अदर अलाउंसेस के अलावा जो भी और पीए मैट्रिक्स जो इसका होगा O R S P rule दो हज़ार सत्रह के हिसाब से वो आपको इसमें मिलेगा, ठीक है। अब चलते हैं वैकेंसी की तरफ, कितनी नंबर ऑफ वैकेंसीज आपके पास यहाँ पे है, ठीक है। ये है बेटा, अगर आप इसमें देखेंगे तो मैंने हाईलाइट किया हुआ mechanical engineering का, जिसमें तिरेपन नंबर ऑफ वैकेंसीज आपके पास है, उसमें से सत्रह वैकेंसीज विमेन के लिए है। यहाँ पे कैटेगरी वाइज इन्होंने दिया हुआ है पूरा वैकेंसी का, ठीक है, कैटेगरी वाइज यहाँ पे दिया हुआ है, जो आप देख सकते हैं कि एसटी के लिए सोलह वैकेंसी जिसमें पाँच वुमेन के लिए है, एससी के लिए दस वैकेंसी है, तीन वुमेन के लिए है, एसईबीसी कैटेगरी के लिए पाँच वैकेंसीज है, उनमें से दो वुमेन के लिए, और यूआर अनरिजर्व कैटेगरी के लिए बाईस वैकेंसीज हैं, जिसमें से शायद सात वैकेंसी वुमेन के लिए, ठीक है। इसके अलावा पीडब्ल्यूडी की भी वैकेंसीज आपके पास है, एक्स सर्विसमैन की भी यहाँ पे दो वैकेंसी आपको देखने को मिल सकती है, ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है। चलिए सबसे ज्यादा अगर देखें आप इस पूरी पीडीएफ में, इस नोटिफिकेशन में अगर आप देखेंगे तो सबसे ज्यादा नंबर ऑफ सीट Mechanical के लिए, उसके बाद आपकी सिविल इंजीनियरिंग के लिए, ठीक है। तो ये बच्चों Mechanical के स्टूडेंट्स के लिए बिल्कुल जबरदस्त और गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, इस अपॉर्चुनिटी को हाथ से बिल्कुल भी जाने नहीं देना है, ठीक है। चले आगे डिस्कस करते हैं आगे और क्या-क्या चीजें यहाँ पे दी हुई है, ठीक है। इसमें अगर बाकी जी की देखें तो civil, electrical, mechanical, electrical, electronics, computer science, mathematics, physics, chemistry सबके लिए है, ठीक है। ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग के लिए भी है, लेकिन इसके लिए पर्टिकुलरली आपके पास बी बीटेक इन ऑटोमोबाइल होना चाहिए, उस पर भी हम पूरा पर डिस्कस करेंगे अभी, ठीक है। Chemical engineering, metallurgy, mining engineering and geology. तो टोटल नंबर ऑफ जो वैकेंसीज है 224 है, 224 वैकेंसी, जिसमें 73 वैकेंसीज वुमेन के लिए, ठीक है। अब चलते हैं इंपॉर्टेंट जो पॉइंट है आगे उस पर चलते हैं। यहां पे क्या लिखा हुआ है कि अगर by the way in, in the event of non-availability of in of sufficient number of eligible suitable women candidates belonging to any category, the vacancies remaining the vacancies या remaining vacancies that category shall be filled up by eligible and suitable male candidate। मतलब अगर किसी पर्टिकुलर पर्टिकुलर कैटेगरी में अगर जितनी नंबर ऑफ सीट्स है उतनी जो है महिलाएं, उतनी वुमेन्स उसमें क्वालिफाई नहीं कर पाती है, तो उस केस में अगर वैकेंट रहती है सीटें तो वो सीटें उस पर्टिकुलर कैटेगरी में मेल कैंडिडेट को यहाँ पे दी जाएगी, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं और क्या है। अब आते हैं बच्चों Age Limit पे, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Age Limit का अगर आप देखेंगे तो Age Limit आपके पास दी हुई है 21 साल से 21 साल से और 38, 38 साल तक, 21 से 38 के बीच में आपको दी हुई है, ठीक है। और ये जो एज का क्राइटेरिया है इसके लिए स्टैंडर्ड इन्होंने रखा है फर्स्ट ऑफ अगस्त 2022, 1 अगस्त 2022 के बेस पे ये आप काउंट करेंगे इस एज को। इसके हिसाब से इन्होंने क्लियरली खुद ही दे रखा है कि he or she must not have been born earlier than 2nd of August 1984। मतलब जो अपर Age Limit है, मतलब जो कैंडिडेट है वो 2 अगस्त उन्नीस सौ चौरासी से पहले का बॉर्न नहीं होना चाहिए और not later than first of August 2001, मतलब 1 अगस्त 2001 के बाद का ये बॉर्न नहीं होना चाहिए, ठीक है। और ये दोनों डेट्स इसमें इंक्लूडेड हैं, ठीक है, ये दोनों डेट्स इंक्लूडेड है, इससे पहले का बॉर्न नहीं होना चाहिए और इस डेट के बाद का बॉर्न नहीं होना चाहिए। तो 21 से 38 इयर्स जो कि एक बड़ा रेंज है, एज का, एज क्राइटेरिया का एक बड़ा रेंज है, तो ज्यादा से ज्यादा लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अपर एज में अगर रिलैक्सेशन की बात करें हम तो यहाँ पे क्या है, 5 ईयर ऑफ एज रिलैक्सेशन आपको मिलता है जो भी कैंडिडेट है S C, S T, S E B C, women and ex service candidate को आपका 5 इयर्स का एज रिलैक्सेशन मिलता है। और साथ ही अगर जो कैंडिडेट है पर्सन्स विद डिसेबिलिटीज, जिनके पास परमानेंट डिसेबिलिटीज 40% से ज्यादा डिसेबिलिटी जिनकी है, उन लोगों के लिए, उन कैंडिडेट्स के लिए 10 इयर्स का एज रिलैक्सेशन यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। एक चीज और यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, ठीक है, वो क्या है बेटा कि persons with disabilities belonging to SC, ST, SEBC categories are eligible for cumulative age relaxation benefit. इसका मतलब है कि अगर आप फिजिकली हैंडीकैप्ड है और साथ में अगर S C S T OBC category से, सॉरी SEBC category से आप बिलोंग करते हैं तो आपके, आपके लिए जो भी ज़्यादा बेनिफिशियल होगा एज रिलैक्सेशन डेफिनेटली क्या है, फिजिकली हैंडीकैप वाला जो आपका एज रिलैक्सेशन है वो आपको ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। तो 10 इयर्स का जो, क्योंकि वहां पे 10 इयर्स का दिया हुआ है तो वो आप पे लागू होगा, ठीक है। तो जो भी आपके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल होगा रिलेटिव में, ठीक है, क्यूमुलेटिव एज रिलैक्सेशन यहाँ पे दिया गया है। चलिए आगे चलते हैं। यहाँ पे एक चीज है, provide that a candidate who comes under more than one category mentioned above he she will be eligible for only one age relaxation benefit which shall be considered the most beneficial to him or her, ठीक है, जो हमने अभी आपको बताया, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। आगे आपके पास क्या है, जो डेट ऑफ बर्थ है वो बेटा हाई स्कूल सर्टिफिकेट के हिसाब से आपकी होनी चाहिए, ठीक है। चलिए अब आता है बेटा एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, क्या क्या इन्होंने क्वालिफिकेशन यहां पे मांगी हुई है, ठीक है। क्वालिफिकेशन की बात करते हैं। क्वालिफिकेशन में Mechanical का हम देखते हैं, लेक्चरर इन mechanical engineering क्या है आपके पास, बैचलर्स डिग्री इन इंजीनियरिंग या टेक्नोलॉजी, मतलब बीई या बीटेक आपका होना चाहिए, इन mechanical engineering में आपका होना चाहिए विद फर्स्ट क्लास और इक्विवेलेंट। क्लियर है, फर्स्ट क्लास या उसके जो इक्विवेलेंट होगा उस वो आपके पास बी बीटेक की डिग्री होनी चाहिए। If the candidate has a master's degree in engineering and technology, first class or equivalent is required at bachelor's और masters level in the concerned discipline. मतलब यह है कि अगर बाय the way आपके बीई बीटेक में जो है फर्स्ट क्लास आपकी डिवीजन फर्स्ट फर्स्ट क्लास आपकी नहीं है, लेकिन आपने एमटेक किया है और वहां पे आपकी फर्स्ट क्लास है, तो आप एलिजिबल होंगे एमटेक के बेसिस पे, क्योंकि फर्स्ट क्लास आपकी एमटेक में, तो बीटेक या एमटेक दोनों में से किसी एक में अगर आपकी फर्स्ट क्लास आई है तो आप बिल्कुल इसके लिए एलिजिबल हैं, ठीक है। इंजीनियरिंग जो कोर इंजीनियरिंग जो ब्रांचेस आपकी हैं, इंजीनियरिंग जो ब्रांचेस है उनके लिए आपकी बीए बीटेक मिनिमम क्वालिफिकेशन रखी गई है, ठीक है। और अगर आप देखेंगे कि जैसे लेक्चरर इन मैथमेटिक्स, फिजिक्स या केमिस्ट्री की अगर बात करेंगे, वहां पे मास्टर्स डिग्री और उसकी इक्विवेलेंट आपको दिया गया है, ठीक है। चलिए ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग के लिए, लेक्चरर इन ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग के लिए आपके पास ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग में बीई बीटेक की डिग्री होनी चाहिए। Mechanical engineering का स्टूडेंट यहाँ पे अप्लाई नहीं करेगा, सिर्फ ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग की डिग्री जिसके पास है वही यहाँ पे अप्लाई कर सकता है ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग लेक्चरर के लिए। Mechanical वाले mechanical engineering लेक्चरर के लिए अप्लाई करेंगे, ठीक है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं क्या क्या चीजें हैं। मेन जॉब चार्ट जो आपका है, टीचिंग की जॉब है in any of the government engineering schools या polytechnic of the state of Orissa. Orissa state की जो भी इंजीनियरिंग स्कूल्स हैं और जो polytechnic के स्कूल्स हैं वहां पे आपको टीचिंग की ये जॉब मिलेगी। जॉब आपकी परमानेंट जॉब है, ठीक है। मेथड ऑफ सिलेक्शन की अगर हम बात करें तो मेथड ऑफ सिलेक्शन जो है आपका क्या है बेटा, एक रिटन एग्जामिनेशन आपका होगा जो कि 500 मार्क्स का होगा, साथ में आपका इंटरव्यू होगा जिसे हम पर्सनैलिटी टेस्ट भी कहते हैं, वो आपका 50 मार्क्स का होगा। तो टोटल आपके 550 मार्क्स का आपका पूरा रहने वाला है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं आगे क्या दिया हुआ है।
जो इंपॉर्टेंट है ये आपके जोन ऑफ एग्जामिनेशन दिए हैं, ठीक है, इसमें से किसी जोन से आपको भर सकते हैं, ठीक, वो इसलिए है कि जिस जोन से आप भरोगे वहां पे आपका एग्जाम सेंटर पड़ जाएगा, ठीक। अब सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंट है बच्चों इस पूरे नोटिफिकेशन में, वो ये वाला पॉइंट है जो अब हम डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो ध्यान से देखिएगा क्या है ये, ध्यान से देखिएगा बच्चों, ये क्या लिखा हुआ है, the candidate should be able, ये आपका जो है अदर Eligibility कंडीशन में आता है आपका, the candidate should be able to speak, read, speak, read and write Odia. Odia language जो है आपको बोलनी, लिखनी और पढ़नी आनी चाहिए। एंड मस्ट हैव, मस्ट लिखा हुआ है, मस्ट होना ही चाहिए आपके पास, must have passed a language test in Odia. Language test जो है आपको उड़िया में जो लैंग्वेज टेस्ट होता है वो आपका पास होना चाहिए, जो कि equivalent to that of middle English school standard, जिसे हम एम ई स्कूल स्टैंडर्ड भी कहते हैं, M E school, middle English school standard का जो आपका एक लैंग्वेज टेस्ट होता है उड़िया लैंग्वेज का, वो आपका पास होना चाहिए, जो कि कंडक्ट होता है आपका board of secondary education Orissa, ठीक है। ये जो एग्जाम कंडक्ट करता है ये लैंग्वेज टेस्ट, ये board of secondary education conduct करता है उड़ीसा, और ये मेरे हिसाब से साल में दो बार आपका एग्जाम होता है, ठीक है, ये लैंग्वेज टेस्ट, ठीक है। और एनी अदर बोर्ड और council of the secondary education जो अप्रूव किए गए हैं by the government of Orissa, government of Orissa ने जिनको अप्रूव किया हुआ है इस पर्टिकुलर एग्जाम को कराने से, कराने के लिए, ठीक है, वहां का आपको लैंग्वेज टेस्ट का पास होने का आपके पास क्या होना चाहिए, सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए, ठीक है। In support of passing Odia language test जो कि एम ई स्कूल स्टैंडर्ड का है, क्या है एम ई का मतलब क्या है, मिडिल इंग्लिश स्कूल स्टैंडर्ड, ठीक है। ये आपका इंपॉर्टेंट बात, ये board of secondary education Orissa आपका ये कराता है, ठीक है। जिन बच्चों के पास ये सर्टिफिकेट आपका है और वो स्पीक रीड एंड राइट कर सकते हैं उड़िया लैंग्वेज, वही बच्चे यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, अदरवाइज आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं। क्लियर हो गई बात, ठीक है। इसका मतलब है कि आप यहां पे देख सकते हैं कि ऑल इंडिया से आप लोग कोई भी अप्लाई नहीं कर सकता है, जिनके पास या तो उड़ीसा के कैंडिडेट है जिनके पास लैंग्वेज टेस्ट का सर्टिफिकेट आपके पास होगा, लैंग्वेज टेस्ट कौन सी लैंग्वेज, उड़िया लैंग्वेज का आपके पास सर्टिफिकेट है, तभी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट बात थी बच्चों। इसलिए यहाँ पे कंपटीशन अगर आप देखेंगे तो कंपटीशन काफी यहाँ पे कम हो जाता है, क्योंकि जो अदर स्टेट के बच्चे हैं वो यहाँ पे भर नहीं पाएंगे, क्योंकि उनके पास उड़िया लैंग्वेज का जो लैंग्वेज टेस्ट जो होता है उसका सर्टिफिकेट उनके पास नहीं होगा। तो इसलिए ये और भी गोल्डन अपॉर्चुनिटी बन जाती है। और साथ ही हमने देखा कि क्या है, जो नंबर ऑफ वैकेंसी वो भी बहुत ज्यादा है, ठीक है, मतलब as compare to other branches mechanical की नंबर ऑफ वैकेंसीज बहुत ज्यादा है। तो ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी है बच्चों, इसको हाथ से जाने नहीं देना है। आगे देखते हैं आगे क्या क्या चीजें हमें पास दी है।
हाँ, अगर कोई गवर्नमेंट सर्वेंट है अभी टेम्परेरी या परमानेंट दोनों के लिए, अगर वो अप्लाई करना चाहता है और वो Eligibility क्राइटेरिया फुलफिल करना चाहता है तो उसके लिए रिस्पेक्टिव हेड ऑफ डिपार्टमेंट से उसको राइटिंग में क्या नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट लेना पड़ेगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं क्या है। Only those candidate who passes who passes the requisite qualification and fulfill other eligibility conditions by the closing date of submission of online application will be considered. मतलब जितने भी आपके सर्टिफिकेट है, जो आप क्या है फॉर्म में आप जो भी जानकारी आप देने वाले हैं सर्टिफिकेट्स की, वो सारे के सारे आपके सर्टिफिकेट हैं, वो closing date of submission of online application उससे पहले के आपके सारे के सारे होने चाहिए। क्लियर है? तो ये इंपॉर्टेंट बात है, उससे पहले के आपके सारे सर्टिफिकेट्स आपके होने चाहिए। आगे देखते हैं आगे क्या है, जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें हैं वो देखते हैं हम, जो आपके काम की चीज है। यहां पे देखिए, online application submitted to OPSC Odisha Public Service Commission if found to be incomplete in any respect are liable to rejection without entertaining any correspondence with the applicants on that score. इसका मतलब है कि आपको जो है बिल्कुल ध्यान से आपको फॉर्म भरना है, बिल्कुल अच्छे से, ठीक है। कोई भी इंफॉर्मेशन आपको इनकम्प्लीट नहीं रखनी है, क्योंकि उसके बेस पे ये फॉर्म आपका अदरवाइज रिजेक्ट हो जाएगा। द OPSC जो आयोग है आपका वो आपको इंटरटेन नहीं करेगा इस बारे में किसी भी चीज से, ठीक है। तो इसलिए आपको बहुत ही ध्यान से इसको आपको भरना है फॉर्म को। आगे देखते हैं, ये सबसे इंपॉर्टेंट है बच्चों, पोस्ट जो है परमानेंट है, कोई भी आपकी टेम्पररी बेस्ड नहीं है, कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड नहीं है, परमानेंट पोस्ट है, ठीक है, और लेवल टेन की है under the government of Odisha, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं क्या इंपॉर्टेंट है आगे। यहाँ पे कम्युनिटी जो caste status once mentioned by the candidate under the appropriate box, मतलब आपने जो कास्ट सर्टिफिकेट या कास्ट जो आपने मेंशन की है वो आपको चेंज नहीं करनी है, ठीक है, वो किसी भी हालत में आपकी चेंज होने वाली नहीं है। आगे देखते हैं आगे क्या है, आपको क्या करना है, candidates are required to bring the copies of certificate and other requisite documents as stated under para 10 of this advertisement at the time of document verification. मतलब जो भी आप डॉक्यूमेंट की आप जानकारी दे रहे हैं, जो भी आपके पास है, वो आपको सारे क्या है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम पे आपको शो करने होंगे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, ये तो होता ही है, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज है, क्या है, आपको जो है जब आप फॉर्म सबमिट करेंगे तो आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन के हार्ड कॉपी जो है अपने पास रखनी है, क्योंकि उसमें क्या है आपको सबमिटेड बाय मी इस तरह से आपको लिखना है बाद में। और जब आपको जब जरूरत हो, जब आयोग आपको बोलेगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम पे, तब आपको उन्हें ये पूरा का पूरा आपका जो ऑनलाइन एप्लीकेशन है ये हार्ड कॉपी में आपको वहां पे दिखाना पड़ेगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं आगे और क्या क्या चीजें दी हुई है। एज का जो है बच्चों आपका, वो आपका एचएससी और equivalent certificate in support of declaration of age issued by the concern board या काउंसिल, ठीक है। तो ये सर्टिफिकेट के हिसाब से आपका एज होगा, ठीक है।
अब यहां पे एक इंपॉर्टेंट बात है, क्या लिखी हुई है, हाईलाइटेड जो बात है, candidates who have not been awarded percentage of marks but only grade marks should along with their applications produce the conversion certificate from the concerned university indicating the actual equivalent percentage of marks and the conversion formula, failing which their application are liable to be rejected. इसका मतलब है कि अभी आपको नहीं चाहिए, मतलब जब आप ये आपको जरूरत पड़ेगी, कब आपको जरूरत पड़ेगी, क्या बोल रहे हैं कि जो अगर आपके आपकी जो यूनिवर्सिटी जहां से आपने बी बीटेक किया, अगर वहां पे ग्रेड मार्क्स दिए हुए हैं, ठीक है, और परसेंटेज मार्क्स नहीं है, ठीक, सिर्फ आपके ग्रेड मार्क्स दिए हुए हैं, बहुत सारी जगहों पे क्या है ग्रेड मार्क्स के साथ परसेंटेज मार्क्स भी दे रहते हैं, लेकिन अगर आपके पास परसेंटेज मार्क्स नहीं दिए हुए हैं, ओनली आपके पास ग्रेड मार्क्स दिए हुए हैं, तो उस केस में आपको क्या करना है, along with your application form produce the conversion. आपको कन्वर्जन जो मतलब कि उस पर्टिकुलर जो यूनिवर्सिटी जहां से आपने किया है उसमें जो कन्वर्जन फॉर्मूला होता है ग्रेड से, ग्रेड मार्क्स से परसेंटेज मार्क्स में, उसके बारे में आपको कन्वर्जन सर्टिफिकेट वहां से इश्यू कराना पड़ेगा, ठीक है, और फॉर्मूला जिसमें आपका ये कन्वर्जन फॉर्मूला भी होगा। लेकिन इसकी जरूरत आपको कब पड़ेगी बेटा, क्योंकि अलोंग विद their application, तो इसकी जरूरत तब पड़ेगी जब आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाएंगे, तब इसकी आपको जरूरत पड़ेगी। क्लियर है? चलिए आगे देखते हैं, required Odia test pass certificate from the competent authority wherever applicable, ठीक है, तो Odia test pass certificate compulsory है यहाँ पे, वही कैंडिडेट्स आपके अप्लाई यहाँ पे कर सकते हैं। आगे देखते हैं क्या इंफॉर्मेशन है हमारे पास। एक और इंपॉर्टेंट बात है कि जो भी एसईबीसी कैटेगरी के जो बच्चे हैं, एसईबीसी कैटेगरी के, उनके लिए क्या है बेटा, अदर देन क्रीमी लेयर, वो क्रीमी लेयर में जो नहीं है एसबीसी एसईबीसी के जो कैटेगरी के जो बच्चे हैं उनके लिए क्या है बेटा कि उनके पास submit copy, must submit copy of caste certificate issued by the competent authority within the last three years, within the last three years by the closing date for submission of online application form. मतलब आपके जो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म की सबमिशन की डेट है जो कि 26 मई है, 26 मई से तीन साल पहले तक अगर आपने बनवाया है तो वो आपका वैलिड होगा, उससे पहले का बनवाया है तो वो आपका वैलिड नहीं होगा, ठीक है। तो within three last three years का आपका ये एसईबीसी सर्टिफिकेट होना चाहिए, ठीक है। यहां पे लिखा हुआ clearly the SEBC certificate which is more than three years old by the closing date of submission of online application form is liable for rejection. वो आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा जिनका तीन साल तीन साल से ज्यादा पुराने का है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, OBC certificate will not be accepted in lieu of SEBC certificate and candidate submitting OBC certificate are liable. आपको एसईबीसी सर्टिफिकेट ही आपको यहां पे क्या करना है, शो करना है अपना, ठीक है। चलिए आगे क्या है, चलिए आगे देखते हैं। ये कुछ ग्राउंड्स हैं, इनका अभी हमें कोई काम नहीं है, ये बात के लिए है, ठीक है। अगर उड़िया टेस्ट जिसकी मैं बात कर रहा था जो है not pass, Odia test pass, evidence not furnished as required under para of the, मतलब अगर आप उड़िया टेस्ट जो का सर्टिफिकेट अगर आप नहीं दिखाएंगे तो आपका बाद में रिजेक्ट कर दिया जाएगा कैंडिडेटर्स कैंडिडेचर, ठीक है। आगे क्या देखते हैं, आपको अप्लाई कैसे करना है बच्चों। अप्लाई आपको opsc की जो वेबसाइट है opsc.gov.in पे अप्लाई अप्लाई करना है, ठीक है। यहां पे आपको इंपॉर्टेंट जो चीजें हैं वो है आपके पास स्कैंड इमेज होनी चाहिए अपनी पासपोर्ट साइज, ठीक है, और इसके साथ स्कैंड इमेज ऑफ सिग्नेचर होनी चाहिए आपकी, और साथ में लेफ्ट थंब का आपका इंप्रेशन होना चाहिए, ठीक है। लेफ्ट थंब का इंप्रेशन का आपका स्कैंड कॉपी, फोटोग्राफ की स्कैंड कॉपी और सिग्नेचर की आपकी स्कैंड कॉपी आपके पास यहाँ पे होना चाहिए फॉर्म भरने से पहले, ठीक है। आगे देखते हैं क्या है। हाँ, अगर जो आप एप्लीकेशन फॉर्म में जो आप फोटो लगाएंगे पासपोर्ट फोटो, उसकी आप दो हार्ड कॉपीज अपने पास रख दीजिए, क्योंकि आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के काम टाइम पे वो काम आएगा, ठीक है। आगे लिखता है on successful submission of online application form, जब आपका ऑनलाइन फॉर्म सबमिट हो जाएगा सक्सेसफुली, तब आपको क्या है, एक आपको नंबर मिलेगा, एक यूनिक आपको नंबर मिलेगा, जिसका नंबर का नाम है permanent public service account number, PPSAN number आपको मिलेगा। कब मिलेगा? On successful submission of the online application form. ये एक यूनिक नंबर है जो आपको मिलेगा, ठीक है। Candidates are required to take the print out of finally submitted online application, ठीक है। चलिए यहां पे लिख रहा है put his her signature under the declaration for submission of OPSC along with copies of requisite certificate and documents as and when asked. मतलब ये आपको अभी नहीं देना है, अभी आपको सिर्फ ऑनलाइन फॉर्म भरना है। जब आपको पूछा जाए, जब आपको बोला जाएगा जैसे कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम पे, तब आपको ये आपका जो आपका एप्लीकेशन फॉर्म है उसकी जो हार्ड कॉपी है उस पर डिक्लेरेशन आपका होगा, उस पर आपको साइन करके फिर आपको वहां पे देना है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं आगे क्या है इंपॉर्टेंट। अगर आपको एग्जाम के टाइम पे अगर आपको लगता है किसी तरह का मिसकंडक्ट हुआ है तो आप क्या है, यहाँ पे इन्होंने वेबसाइट दिए है, यहाँ पे इन्होंने लिंक दिया है, आपको मेल दिया हुआ है, जहां पे क्या है जो कि क्या है आपका grievance wing of the commission है, ईमेल ये है आपका, और ये आपको within three days of completion of the examination के तीन दिन के अंदर आपको वहां पे भेजना है। अगर कोई भी any complaint of the conduct of examination, examination अगर किसी भी तक जैसे भी आपका कंडक्ट होता है, कोई दिक्कत होती है तो वहां पे आप ये लिख सकते हैं, ठीक है। अगर आपको किसी भी तरह की टेक्निकल प्रॉब्लम आती है बच्चों, अगर आपको किसी भी तरह के एनी टेक्निकल प्रॉब्लम अगर आप फेस करते हैं, किसी भी तरह के अगर आप टेक्निकल प्रॉब्लम फेस करते हैं, ठीक है, In filling up of online registration, re registration या एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करते टाइम अगर आपको किसी भी तरह का टेक्निकल इश्यू होता है तो आपके पास OPSC टेक्निकल सपोर्ट जो टेलीफोन नंबर है ये आपके पास दिया हुआ है, जो कि साढ़े दस ए एम से डेढ़ डेढ़ पी एम एंड दो पी एम से पाँच पी एम के बीच में आपका खुला रहेगा और ये सिर्फ ओडिशा गवर्नमेंट वर्किंग डेज में ही आपका खुला रहेगा, ठीक है। तो कोई भी टेक्निकल इश्यू अगर आपको आता है फॉर्म भरने के रिगार्डिंग तो आप यहाँ पे कांटेक्ट कर सकते हैं। ये आपकी वेबसाइट है जहाँ से आपको फॉर्म भरना है। इंपॉर्टेंट क्या है, 26 अप्रैल को फॉर्म भरना शुरू हो जाएगा और 26 मई को ये लास्ट डेट है। तो लास्ट डेट का इंतजार नहीं करना है, लास्ट डेट से पहले ही आपको सारा फॉर्म फिलअप करके सबमिट कर देना है, ठीक है। चलिए, क्योंकि लास्ट डेट में क्या होता है, बहुत ज्यादा रश होता है और टेक्निकल इश्यूज आते हैं फॉर्म भरने में, ठीक है। अब बात आती है स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन। पूरा हमने अभी देखा कि 500 नंबर का आपका रिटर्न होने वाला है, 50 नंबर का आपका क्या है, आपका इंटरव्यू होने वाला है, ठीक है। अब हम देखेंगे कि क्या स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन आपका क्या रहने वाला है यहाँ पे, ठीक है। एग्जामिनेशन का स्कीम आपका क्या रहने वाला है, तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले यहाँ पे लिखा हुआ है, इन्होंने क्या लिखा हुआ है कि आपका रिटर्न एग्जामिनेशन होगा और इंटरव्यू होगा। रिटर्न कितने का होगा बेटा, 500 मार्क्स का होगा, इंटरव्यू आपका 50 मार्क्स का होगा। टोटल अगर आप देखेंगे 550 मार्क्स का आपका टोटल होगा, ठीक है। Written examination will be conducted in, देखो रिटन एग्जाम जो है general English, general knowledge and concerned subject, मतलब अगर आप Mechanical के हैं तो आपके पास Mechanical, इलेक्ट्रिकल के इलेक्ट्रिकल, सिविल के सिविल, ठीक है। लेकिन ये जो पेपर है आपका दिस वन, जिसमें आपका जनरल इंग्लिश और जनरल नॉलेज आने वाला है, वो आपका सबके लिए कॉमन रहने वाला है, ठीक है। आगे देखते हैं, आगे क्या बोल रहा है कि general English, general English and general knowledge will be covered in one paper, ठीक है। तो ये दोनों आपका एक ही पेपर में आएगा, अलग अलग पेपर नहीं होगा, एक सिंगल पेपर होगा जिसमें आपका जनरल इंग्लिश और जनरल नॉलेज होगा, ठीक है। और वो पेपर आपका 100 मार्क्स का होगा, 50 मार्क्स ईच, मतलब 50 मार्क्स का आपका जनरल इंग्लिश होगा, 50 मार्क्स का आपका जनरल नॉलेज होगा, ठीक है। और वो 2 आवर ड्यूरेशन का आपका पेपर होने वाला है। क्लियर है, समझ गए। और पेपर जो आपका कंप्लीटली ऑब्जेक्टिव टाइप पैटर्न का होगा, ठीक है। और यहाँ पे निगेटिव मार्किंग होगी जो कि 20% वेटेज का है, मतलब 1/4 की आपकी निगेटिव मार्किंग होने वाली है। आगे देखते हैं क्या है। अब बात आती है कंसर्न सब्जेक्ट की। तो भाई कंसर्न सब्जेक्ट का मतलब है जैसे जो आपकी ट्रेड है, Mechanical है, इलेक्ट्रिकल है, सिविल जो भी है, तो उसके हिसाब से आपका जो टेक्निकल जो सब्जेक्ट, टेक्निकल का जो जो है वो आपका 400 मार्क्स का टेक्निकल होने वाला है, जो कि एक बहुत ही बड़ा एक नंबर है बच्चों। मतलब अगर नॉन टेक के कंपेरिजन हम देखें तो टेक्निकल बहुत ज्यादा वेटेज यहाँ पे रख रहा है। 400 मार्क्स का टेक्निकल है और सिर्फ 100 मार्क्स का आपका नॉन टेक्निकल है, ठीक है। तो टेक्निकल आपका बहुत ज्यादा यहाँ पे वेट, वेटेज रख रहा है। इसके टेक्निकल के आपके दो पेपर होंगे, पेपर 1 एंड पेपर 2 आपके होंगे, और दोनों आपके दो दो सौ मार्क्स के होंगे, ठीक है। तो 200 एंड 200 का होगा, टोटल 400 का आपका क्या होगा, टेक्निकल होगा। और टेक्निकल भी आपका ऑब्जेक्टिव टाइप पैटर्न पे होगा, ठीक है।
और इंपॉर्टेंट जो बात है, ये आपका 300 ड्यूरेशन का होगा, पेपर वन 300 का, पेपर टू भी 300 का, ठीक। और जो नॉन टेक का था वो आपका टू टू, टू आवर ड्यूरेशन का होगा, ये आपका थ्री आवर ड्यूरेशन का होगा, थ्री आवर ड्यूरेशन, ठीक है। तीन घंटे का टेक्निकल का तीन तीन घंटे के पेपर होंगे दोनों, और नॉन टेक का आपका दो घंटे का पेपर होगा। टेक्निकल में भी आपका नेगेटिव मार्किंग है जो कि 25% है, मतलब कि वन फोर्थ की नेगेटिव मार्किंग है। Candidate are required to answer the papers in English only. इसका क्या मतलब है, देखो ये डिस्क्रिप्टिव पेपर तो है नहीं, तो इसका मतलब ये है कि आपका जो पेपर है वो आपका इंग्लिश में आने वाला है पूरा, है, ठीक है। तो ऑब्वियसली हम लोग क्या करते हैं, हम इंग्लिश में ही टेक्निकल पढ़ते हैं, ठीक है। बीए बीटेक मिनिमम क्वालिफिकेशन दी गई तो हम इंग्लिश में ही सारा पढ़ते हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है इसमें, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। आगे क्या है, standard of examination shall be of bachelor degree. यहां पे जो इंपॉर्टेंट बात है कि एग्जाम का जो स्टैंडर्ड होगा, किस स्टैंडर्ड का एग्जाम होगा, किस स्टैंडर्ड के क्वेश्चन आपको पूछे जाएंगे, वो आपका क्या होगा, shall be of bachelor's degree in respect of post या disciplines for which the qualification is bachelor's degree. Jin post के लिए बैचलर डिग्री की क्वालिफिकेशन है, ठीक है, उनके लिए आपका बैचलर डिग्री के लेवल का स्टैंडर्ड का एग्जाम होगा, और जिनमें मास्टर्स का है, मास्टर डिग्री रिक्वायर्ड है, उनके लिए आपका मास्टर डिग्री के लेवल का होगा। मास्टर डिग्री किसमें आपको रिक्वायर्ड है, physics, lecturer in physics, chemistry and mathematics में आपको लेक्चरर जो है आपको मास्टर डिग्री रिक्वायरमेंट है, तो वहां पे जो एग्जाम जो आपका स्टैंडर्ड होगा पे, पेपर का वो मास्टर डिग्री लेवल का होगा। लेकिन इंजीनियरिंग के लिए आपका बैचलर डिग्री बी बीटेक के लेवल का आपका एग्जाम होने वाला है, ठीक है। आगे चलते हैं क्वालिफाइंग मार्क्स, जो बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों। क्वालिफाइंग मार्क्स का जो क्राइटेरिया है ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना आप, क्योंकि इसमें क्या है, क्वालिफाइंग मार्क्स आर 50%, ठीक है, for you are and SEBC candidate के लिए। 50% का मतलब है कि अगर बाय द वे 100 सीटें हैं और 50% से ज्यादा मार्क्स सिर्फ 80 बच्चों के हैं, तो 20 जो बाकी जो 20 बच्चे होंगे उसके बाद के, उनको जो है उनको जो है इंटरव्यू के लिए कॉल नहीं किया जाएगा। क्यों? क्योंकि भाई 50% आपका क्वालिफाइंग मार्क्स है, ठीक है, समझ गए, ठीक है। मतलब 50% आपके आने ही चाहिए, और 50% जब आ जाते हैं उसके बाद ऊपर आपका कितने मार्क्स है उसके हिसाब से आपकी मेरिट लगेगी, ठीक है। 50% यूआर एसईबीसी के लिए, 45% आपका एससी एसटी कैंडिडेट्स के लिए, और 40% आपका है sport person and PWD and ex serviceman candidate के लिए, ठीक। मतलब इतने मिनिमम मार्क्स आपके होने ही चाहिए, ठीक। लेकिन ऐसा नहीं है कि जिनके 50% मार्क्स आ गए उनको इंटरव्यू के लिए बुला लिया जाएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। यहाँ पे क्लियरली लिखा हुआ है कि the candidates who will secure qualifying marks in the written examination will be called for interview in order of merit. फिर मेरिट लगेगी, मतलब 50% से ऊपर जितने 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 स्टूडेंट्स के मार्क्स होंगे उन स्टूडेंट्स को उन उन, उन स्टूडेंट्स को कंसर्न करके कंसर्न करके मेरिट लगेगी उसके बाद, और जो मेरिट के अंदर आएंगे नंबर ऑफ वैकेंसीज के हिसाब से, वो अभी बताता हूं मैं क्या है, ठीक है, कितने नंबर ऑफ कैंडिडेट्स वो बुला रहे हैं पर वैकेंसी के हिसाब से, उस हिसाब से आपका मेरिट के हिसाब से आपका क्या है इंटरव्यू के लिए आपको बुलाया जाएगा, ठीक है। आगे लिख रहा है provided that where the number of vacancies up to two, जहां पे दो तक वैकेंसीज हैं वहां पे पांच कैंडिडेट को बुलाया जाएगा। ऑब्वियसली हमारे Mechanical में, ठीक है, इंजीनियरिंग में पांच, जैसे Mechanical में है तो दो वैकेंसीज नहीं है, कितनी है आपने देख लिया आपने, ठीक है, अच्छी खासी वैकेंसीज है। तो where the number of vacancies exceed two, दो से ज्यादा अगर वैकेंसी है तो the number of candidates to be called for interview क्या है, ट्वाइस होना चाहिए। मतलब कि जितने आपके पास नंबर ऑफ वैकेंसीज है उसके दो गुना नंबर ऑफ कैंडिडेट्स को इंटरव्यू के लिए बुला लिया जाएगा। क्लियर होगी बात, ठीक है। अब आगे क्या लिख रहा है, the merit list shall be prepared by taking into consideration the marks obtained in the written examination and interview together। जो फाइनल जो आपकी मेरिट लगेगी, ये फाइनल मेरिट आपकी फाइनल मेरिट, ये फाइनल मेरिट होगी बच्चों आपकी, फाइनल मेरिट आपकी रिटर्न और इंटरव्यू दोनों से लगेगी। 500 मतलब आउट ऑफ 550 में से आपकी फाइनल मेरिट लगने वाली है, ठीक है। चलिए अब आगे हम चलते हैं, पैटर्न हमने देख लिया, क्या पैटर्न देखा एक बार फिर से देख लेते हैं क्या पैटर्न था हमारा, ठीक है। पैटर्न हमने देखा क्या था आपका, जो है टेक्निकल, जो है टेक्निकल आपका क्या है बेटा, दो सौ मार्क्स का एक पेपर है, ठीक है, टेक्निकल 200 मार्क्स का एक पेपर है, और ऐसे दो पेपर हैं, पेपर वन पेपर टू, तो ये आपका 400 मार्क्स का हो जाएगा, ठीक है। और नॉन टेक आपका है, नॉन टेक आपका है 100 मार्क्स का पेपर है, जिसमें फिफ्टी मार्क्स आपके क्या हैं, जीके के हैं, 50 मार्क्स इंग्लिश के हैं, तो ये हो गया 100, ठीक है। और साथ में आपका इंटरव्यू है जो कि क्या है बच्चों आपका, जो आपका 50 मार्क्स का है, तो टोटल आपका 550 का पूरा का पूरा आपका टोटल इसमें से आपकी मेरिट लगने वाली है, ठीक है। चलिए चलते हैं आगे, हम अब देखते हैं क्या आपके पास सिलेबस दिया गया है, ठीक है। अलग अलग ब्रांच के लिए पूरा सिलेबस यहाँ पे दिया गया है, सिलेबस है, ठीक है। चलिए देखते हैं क्या सिलेबस है यहाँ पे, आप देख सकते हैं क्लियरली। सबसे पहले है बेटा कंपलसरी पेपर। कंपलसरी पेपर जो है, जो कि नॉन टेक का है, जो कि सबके लिए है, उसमें सबसे पहले आता है जनरल इंग्लिश। उस पेपर में कंपलसरी जो पेपर है आपका, उसमें क्या क्या है आपके पास, उसमें आपका जनरल इंग्लिश है और जीके दोनों है, ठीक है। अब जनरल इंग्लिश कितने मार्क्स का है, 50 मार्क्स का आपका जनरल इंग्लिश है, कितने हैं, 50 मार्क्स का, ठीक है। उसमें क्या क्या आपके पास आने वाला है वो देखते हैं। एक तो आपका grammar and uses of grammar and uses of vocabulary, ठीक है, ये आपका 35 मार्क्स का आने वाला है। ग्रामर एंड वोकैबुलरी आपका 35 मार्क्स का होगा, और कंप्रीहेंशन आपका होगा 15 मार्क्स का, और टोटल आपका हो गया 50 मार्क्स, ठीक है। बिल्कुल इन्होंने क्लियरली डिफाइन कर रखा है कि क्या क्या चीजें हम एग्जाम में देने वाले हैं, ठीक है।
इतना क्रिस्टल क्लियर आपको कहीं नहीं मिलने वाला है बच्चों, ठीक है। यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट बात है कि जो स्टैंडर्ड ऑफ क्वेश्चंस का होगा इंग्लिश में, ठीक है, वो क्या होगा, may be equal to higher secondary level, मतलब plus two, ten plus two level का ये इंग्लिश का पेपर आपका हो सकता है, ठीक है। अब बात आती है जनरल नॉलेज की। जनरल नॉलेज का कितने का है बेटा आपका, 50 मार्क्स का जनरल नॉलेज है, ठीक है, और इंग्लिश और 50 मार्क्स का जनरल नॉलेज मिला के 100 मार्क्स का आपका टोटल होता है। देखिए क्या लिखा हुआ है यहाँ पे, यहाँ पे ये है सबसे इंपॉर्टेंट बात, ठीक है, knowledge of, knowledge of current events and matters, current affairs आपका आएगा। इसके अलावा experience in the scientific aspects of life may be expected, may be expected of an educated person, ठीक है, इसका मतलब साइंस भी यहां पे आने वाली है, ठीक है। उसके अलावा आपके हिस्ट्री ऑफ इंडिया से आएगा और ज्योग्राफी से आएगा, ठीक। तो ये इन्होंने क्लियरली दिया हुआ है, करंट अफेयर हो गया, साइंस हो गई, हिस्ट्री एंड ज्योग्राफी, क्लियर है। और candidates should be able to answer without study, मतलब ये लेवल इस तरह से होगा कि बिना स्पेशल स्टडी के, मतलब जो भी हम कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में जिस तरह के क्वेश्चन आते हैं वही आपके आने वाले। और ये आपका 50 मार्क्स का है, 50 का इंग्लिश है, ये पेपर नॉन टेक का आपका 100 मार्क्स का हो जाता है, जो कि सबके लिए कंपलसरी है, ठीक है। अब आती है अलग अलग ब्रांचेस के लिए जो टेक्निकल के पेपर्स आपके होने वाले हैं उनके बारे में, उनमें क्या क्या सिलेबस आपका दिया हुआ है बच्चों, देखते हैं। यह है subject paper, paper 1 and 2, ठीक है, पेपर 1 एंड पेपर 2 की बात आ रही है। ये सिविल इंजीनियरिंग का दिया हुआ है पूरा सिलेबस, आप देख सकते हैं, paper 2, paper 1, paper 2, ठीक है। हम सीधे चलते हैं बच्चों mechanical engineering पे। ये इलेक्ट्रिकल का सिलेबस है, ये है बच्चों mechanical engineering का सिलेबस आपका, ठीक है। क्या है सिलेबस में, इंपॉर्टेंट सारी चीजें हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे सिलेबस की, ठीक है। सबसे पहले पेपर 1 में क्या है, पेपर 1 में आपका डिजाइन एंड प्रोडक्शन वाला जो पार्ट है वो आपका पेपर 1 में होने वाला है। पेपर 2 में आपका जो है थर्मल एंड आपका फ्लूइड मैकेनिक्स और फ्लूइड मशीनरी वाला जो पार्ट है वो सारा पार्ट आपका थर्मल एंड फ्लूइड का पेपर 2 में होने वाला है, ठीक है। चलिए देखते हैं थ्योरी ऑफ मशीन में ये सारा आपका सिलेबस है, बिल्कुल डिटेल्ड में एक एक चीज उन्होंने दी है। साथ में जो इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे है वो ये है बच्चों कि इसमें वाइब्रेशन भी आपका इंक्लूडेड है, linear free and force vibration of single and two degree, two degree of freedom. Generally हम सिंगल डिग्री ऑफ फ्रीडम पढ़ते हैं, यहाँ पे 2 डिग्री ऑफ फ्रीडम का भी आपको सिलेबस में दिया हुआ है, ठीक है। तो ये आपका पूरा क्या है, ये वाला पोर्शन आपका वाइब्रेशन का है जो अलग से मैंने यहाँ पे हाईलाइट करा हुआ है। अब आते हैं मशीन डिजाइन पे, ये पूरा आपका मशीन डिजाइन का सिलेबस है, design of joints, quarter joints वगैरह वगैरह सारा, design of friction drives, coupling, belt, chain drive सारा, ठीक है। उसके बाद आता है मैकेनिक्स ऑफ सॉलिड, ये सोम का है, ठीक है। मैकेनिक्स ऑफ सॉलिड का मतलब होता है सोम, ठीक है। ये है आपका सोम का सिलेबस। सोम का सिलेबस भी आपको एक एक चीज इन्होंने बिल्कुल डिटेल्ड में दे रखी है सिलेबस में, सारी चीजें, ठीक है, सारी चीजें डिटेल्ड में है, आपको कोई भटकने की जरूरत नहीं है। उसके बाद आता है आपका इंजीनियरिंग मटेरियल्स आपका आता है यहाँ पे, ठीक है।
इंजीनियरिंग मटेरियल्स जिसको हम मटेरियल साइंस कहते हैं, यहाँ पे भी इन्होंने पूरा डिटेल में आपको सारी चीजें यहाँ पे दी हुई है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। ये आपका मैन्युफैक्चरिंग साइंस है, जो कि ये भी आपका पूरा पूरा लगभग डिटेल में इन्होंने सारी चीजें दी है। कास्टिंग है, वेल्डिंग है, कटिंग है, ठीक है, सारी चीजें इन्होंने यहाँ पे दे रखी है, ठीक है। साथ ही साथ NC, CNC, ECM, EDM, AGM, ये सारा नॉन कन्वेंशनल जो मशीनिंग है वो सारा आपको यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक। ड्रिलिंग, मिलिंग, बोरिंग सब कुछ आपको दिया हुआ है, गियर मैन्युफैक्चरिंग, ठीक है। आगे चलते हैं मैन्युफैक्चरिंग मैनेजमेंट। मैन्युफैक्चरिंग मैनेजमेंट का मतलब है जिसे हम इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग कहते हैं बच्चों। क्या कहते हैं? इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग हम इसे कहते हैं, ठीक है। ये इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग का पूरा आपका सिलेबस है जिसको हम मैन्युफैक्चरिंग मैनेजमेंट कहते हैं। ये आप देख सकते हैं पूरा डिटेल्ड यहाँ पे सिलेबस इन्होंने दिया हुआ है, ठीक है। तो ये हो गया आपका पेपर वन। अब बात करते हैं पेपर टू की। इसमें क्या क्या है? सबसे पहले थर्मोडायनेमिक साइकिल्स नाम से इन्होंने इसको दिया है। एक्चुअली ये साइकिल्स नहीं, ये पूरा थर्मोडायनेमिक्स है जिसमें आपका पूरा बेसिक से ओपन क्लोज सिस्टम है, जरा फर्स्ट एंड सेकंड लॉ है पूरा का पूरा, साथ में गैस इक्वेशन है, क्लेपरन इक्वेशन है, अवेलेबिलिटी, इरिवर्सिबिलिटी, टीडीएस इक्वेशन, और साथ में ये जो इंपॉर्टेंट है ये यहाँ पे इन्होंने रेसिप्रोकेटिंग एयर कंप्रेसर यहाँ पे दिया हुआ है, जो कि आपका पावर प्लांट का पार्ट है, ठीक है। पावर प्लांट को अलग से भी दिया हुआ है, ठीक है। इसके बाद ये आईसी इंजन का पूरा डिटेल है जिसमें आपका इग्निशन से लेकर सारी चीजें आपकी फ्यूल के एक्स वाई जेड जो भी चीजें होती है सारी चीजें आपको यहाँ पे इन्होंने दी हुई, पूरा डिटेल्ड सिलेबस दिया हुआ है, ठीक है। हीट ट्रांसफर की बात करते हैं तो यहाँ पे आपका दो चीजें हैं, एक हीट ट्रांसफर आपको दिया है, दूसरा रेफ्रिजरेशन एंड एयर कंडीशनिंग दोनों दिया हुआ है। हीट ट्रांसफर में आप देख सकते हैं ये आपका हीट ट्रांसफर का सिलेबस है और ये पर्टिकुलर जो हाईलाइट किया हुआ है ये आपका रेफ्रिजरेशन का सिलेबस है, ठीक है। चलिए अब बात आती है फ्लूइड मैकेनिक्स, ठीक है। फ्लूइड मैकेनिक्स में आपका क्या है, ये पूरा का पूरा आपका डिटेल्ड में फ्लूइड मैकेनिक्स का पूरा सिलेबस आपको दिया हुआ है इस पे, ठीक है। साथ में इसमें जो इंपॉर्टेंट है वो ये है बच्चों कि यहाँ पे आप देख सकते हैं one dimensional isentropic flow, flow through converging diverging ducts, adiabatic and isentropic flow, Fanno lines and Rayleigh lines. ये आपका पूरा का पूरा जो पोर्शन है ये आपका कंप्रेसिबल फ्लो का पोर्शन है, ठीक है। ये आपका है कंप्रेसिबल फ्लो का आपका पूरा का पूरा सिलेबस दिया हुआ है। मतलब ये जो आपका फ्लूइड मैकेनिक्स है इसमें साथ में ही कंप्रेसिबल फ्लो का भी आपको दिया हुआ है यहाँ पे सिलेबस, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। आगे क्या है, अब है fluid machinery and power plant. यहाँ पे फ्लूइड मशीनरी है आपकी दी हुई, साथ में आपको क्या दिया हुआ है, ये जो मैंने हाईलाइट करा हुआ अलग से, ये आपका क्या है पावर प्लांट का सिलेबस है, ठीक है। ये पूरा आपका चाहे वो बॉयलर्स से रिलेटेड हो, आपका हाइड्रो न्यूक्लियर, सारे पावर्स के बारे में आपको यहाँ पे पूरा डिटेल में आपको यहाँ पे पढ़ना है, ठीक है। टरबाइन सारे आपकी स्टीम टरबाइन सब कुछ आपको यहाँ पे डिटेल में दिया हुआ है, ठीक है।
तो ये रहा बच्चा आपका पूरा सिलेबस mechanical engineering का जो हमने अभी डिस्कस किया यहाँ पे, ठीक है। काफी डिटेल्ड सिलेबस है, अगर आप देखेंगे तो प्रॉपरली एक एक चीज आपको डिफाइन दी गई है। ऐसा नहीं है कि एक वर्ड लिख दिया उसमें आप अनगिनत कुछ भी चीजें आप ला सकते हैं, नहीं, हर चीज उन्होंने प्रॉपरली डिफाइन दी हुई है। बहुत ही प्यारा सिलेबस है, डिफाइंड है और सारे सब्जेक्ट आपके इन्होंने कवर करे हुए हैं, सारे के सारे सब्जेक्ट आपके कवर हैं। और अगर आप नंबर ऑफ वैकेंसीज देखें बहुत ज़्यादा है Mechanical के हिसाब से। अगर आप ओवरऑल देखेंगे तो सबसे ज़्यादा Mechanical में ही इसमें वैकेंसी है। तो बच्चों ये बहुत ही गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, खासकर उड़ीसा के जो बच्चे हैं जिनके पास language test, Odia language test का सर्टिफिकेट है, उनके लिए बहुत ही ज़बरदस्त शानदार अपॉर्चुनिटी है, ठीक है। ठीक है, अब बात करते हैं इंपॉर्टेंट, सबसे इंपॉर्टेंट बात करते हैं। अगर बच्चों नोटिफिकेशन आ चुका है, फॉर्म भी 26 तारीख से भरे जाने शुरू हो जाएंगे, ठीक है। एग्जाम भी 3-4 महीने के अंदर आपका हो जाएगा, ठीक। इंपॉर्टेंट बात है कि किस तरह से आपको तैयारी करनी है, ठीक है, क्या चीजें आपको फॉलो करनी है, ठीक। तो ये सारी आपको गाइडेंस किस तरह से मिलनी चाहिए, क्या आपका जो ऐसे ऐसे टॉपिक है जो आपको जनरली अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए आप नहीं पढ़ते हैं, जैसे कंप्रेसिबल फ्लो का है, बहुत सारे अदर एग्जाम्स के लिए हम नहीं पढ़ते हैं, ठीक है। तो इस तरह के कुछ टॉपिक्स हैं, ठीक है। तो अगर देखिए वैसे तो हमारे प्लेटफॉर्म पे बहुत सारे अलग अलग कोर्सेज चल रहे हैं, Full Syllabus Course भी हमारे पास, ठीक है, जिसमें सारा सिलेबस आपका कवर होता है। लेकिन अगर आप लोग चाहते हैं कि इस पर्टिकुलर एग्जाम के लिए एक डेडिकेटेड कोर्स रहे, ठीक है, एक डेडिकेटेड कोर्स आप अगर आप चाहते हैं कि डेडिकेटेड रहे ताकि इसके एक एक चीज को हम एड्रेस कर सकें, ठीक है, सारी चीजों को, जितनी भी चीजें सिलेबस में आपकी दी हुई है पॉइंट टू पॉइंट हम सारी चीजों को वहां पे कवर कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप ऐसा चाहते हैं कि एक ऐसा डेडिकेटेड अगर एक बैच लाना है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखें, ठीक है। और कमेंट बॉक्स के साथ ही आप हमें टेलीग्राम जो हमारा टेलीग्राम जो हमारा नंबर है जो कि आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उस पर भी आप हमें मैसेज कर सकते हैं और आप हमें कॉल भी कर सकते हैं, ठीक है। आपको बताना है कि क्या ये नया कोर्स हमें लॉन्च करना चाहिए आपके लिए, अगर आपको रिक्वायरमेंट है, अगर आप चाहते हैं कि एक डेडिकेटेड कोर्स होना चाहिए जो कि प्रॉपरली इस पर्टिकुलर एग्जाम पे फोकस करे सारे के सारे, ठीक है। तो उसमें ऐसा होगा कि बच्चों कि अगर ज़्यादा नंबर ऑफ कैंडिडेट्स हमारे पास आते हैं तो हम वो कोर्स लॉन्च कर सकते हैं, ठीक है। अगर हमारे पास मास आता है, ठीक है, ताकि हम प्रॉपरली अपनी टीम को इस एग्जाम के लिए पूरा फोकस के साथ जो है हम यहाँ पे बिठा सके प्रॉपरली, ठीक है। तो आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा कि, कि क्या आप चाहते हैं कि इस एग्जाम के लिए एक डेडिकेटेड एक कोर्स लॉन्च किया जाए, ठीक है। तो चलिए बच्चों मजे से तैयारी कीजिए, ऐसी अपॉर्चुनिटी आपको दोबारा मिलने वाली नहीं है, ठीक है। स्टेट में 4-5 साल बाद इस तरह की अपॉर्चुनिटीज आती है और आपको बिल्कुल इस अपॉर्चुनिटी को भुनाना है और बिल्कुल प्रॉपरली लेवल 10 की जॉब है, बहुत ही शानदार जॉब है और आपको बिल्कुल ये अपॉर्चुनिटी अपने हाथ से जाने नहीं देनी है। ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, ये चली गई आज तो फिर पता नहीं कब कोई अपॉर्चुनिटी आएगी, ठीक है। चलिए बच्चों, thank you so much for watching this video और मैं आशा करता हूं आप बहुत ही बढ़िया और बेहतरीन तरीके से तैयारी करेंगे और हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें कि क्या एक नया कोर्स इसको इस एग्जाम को डेडिकेट करते हुए हमें लॉन्च करना है। अगर आपको जरूरत है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखें, ठीक है, उस हिसाब से हम डिसाइड करेंगे कि क्या हमें इस पे करना चाहिए। चलिए, thank you so much for watching this video.